बात करेंगे फुटपाथ पर दुकानदार। धनबाद के फुटपाथ दुकानदारों पर शामत आ गई है। स्टेशन के सामने फुटपाथ पर ठेला लगाने वाले दुकानदारों को आरपीएफ ने रेलवे की जमीन बताते हुए रातों-रात हटा दिया है। साथ ही दर्जनों लोगों को हिरासत में ले लिया है और उन्हें चेतावनी देने के बाद छोड़ा गया है। इसके विरोध में दुकानदारों ने सड़क पर भीख मांगकर अपना विरोध दर्ज किया है।
कल तक इस जगह पर ठेले और दुकानें लगी थी, लेकिन आज ये जगह सूनी दिख रही है, क्योंकि यहाँ दुकान लगाने वाले दुकानदारों को आरपीएफ ने रात में हटा दिया। अब दर्जनों दुकानदार बेरोजगार हो गए। आरपीएफ की कार्रवाई के विरोध में फुटपाथ दुकानदारों ने सामूहिक रूप से भिक्षाटन किया। वे कई सड़कों से गुजरे और आम लोगों से भीख मांगी। दुकानदारों का कहना है कि ये सड़क रेलवे की नहीं बल्कि पीडब्ल्यूडी की है।
रेलवे जिद पर अड़ी हुई है कि वो हमारे उनकी ज़मीन पे हम ठेला लगाकर रोजी रोटी करते हैं और जिस तरह से मामला फंस रहा है तो आज हम लोग डीसी साहब के पास आए थे माननीय विधायक जी को लेकर। तो मामला यही बन रहा है कि हम लोग रेलवे के ज़मीन में रोजी रोटी नहीं करते हैं। मुझे 30 वर्षों से हमारी दुकान वहाँ पर लग रही थी, तो अगर रेलवे की ज़मीन होती तो रेलवे का नींद आज क्यों खुला है वहाँ।
सामान लदा हुआ 12 बजे रात में उन्होंने उठा कर ले गया। ले जाने के बाद हम लोग के बेचैनी हुई। उनका कहना है वो ज़मीन है आपको PWD की, और उनका कहना है कि ये ज़मीन हमारी है।
दुकानदारों ने अपनी बात स्थानीय विधायक तक रखी। इस मामले पर विधायक राज सिन्हा ने कहा कि अचानक बड़ी संख्या में दुकानदार बेरोजगार हो गए, इसलिए वे एसडीएम से कहकर सड़क की मापी करवाएंगे, क्योंकि ये सड़क राज्य सरकार की है।
तो स्टेशन पे हमारे फुटपाथ दुकानदार जो हैं, वो ठेला खोमचा वाले लोग हैं, इनके विषय में भी
क्या आप अब भी माता पिता बनने का इंतजार कर रहे हैं? ओएसिस फर्टिलिटी ने लगभग 90,000 जोड़ों के जीवन में खुशियां भर दी हैं। आज ही 782-589-3660 पर कॉल करें। ओएसिस फर्टिलिटी के कम लागत वाले IVF उपचार की सहायता से अपना सपना पूरा करें और सभी को खुशखबरी दें।
डीसी साहब ने 2 दिन का समय लिया है और एसडीओ साहब को उन्होंने कहा है जांच करने के लिए कि आखिर ये जो रेलवे क्लेम कर रहा है कि मेरा वो जगह है, तो उन्होंने एसडीओ को कहा है कि आप इसका जांच कीजिए।
फुटपाथ दुकानदार अब फुटपाथ पर आ गए, उनकी रोजी रोटी छिन गई। उनके सामने सिवाय भिक्षा मांगने के दूसरा चारा भी नहीं है। ऐसे में तत्काल इस मामले पर निर्णय लेने की जरूरत है ताकि गरीब दुकानदारों को न्याय मिल सके। धनबाद से अशोक सिंह की रिपोर्ट।
तो अशोक हमारे सहयोगी हमारे साथ लाइव जुड़े हैं, सीधे उनका रुख करते हैं। अशोक, जिस तरह से आरपीएफ ने रेलवे की जमीन बताते हुए फुटपाथ पर दुकान लगाने वाले ठेले खुमचे को हटा दिया, बिना कोई नोटिस बिना कोई जानकारी दिए उन्हें हटा दिया, रातों रात उनके सामने उनकी रोजी रोटी छीन गई है। हम अतिक्रमण का समर्थन नहीं करते, अतिक्रमण किसी की जमीन पर नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर वो वहां पर है तो क्या उनके लिए कुछ वैकल्पिक व्यवस्था की गई? क्योंकि ये तो वैसे लोग हैं जो दिन भर कमाते हैं तो रात में उनके घर का चूल्हा जलता है, अगर एक दिन वो नहीं कमाएंगे तो उनके बच्चे भूखे सोएंगे। क्या इस बात को आरपीएफ रेलवे ने नहीं सोचा?
हाँ, बिल्कुल शफीक, आपने सही कहा। देखिए, मामला यह है कि वो कई सालों से उन्होंने बताया कि हम लोग 30 साल से ऊपर हो गया, इसी तरह हम फुटपाथ पर अपना जिंदगी यापन कर रहे हैं, हम लोग रोजी रोटी चलाते हैं तो शाम में जो है दो रोटी मिलता है। तो उनका साफ तौर पे कहना है कि पीडब्ल्यूडी का सड़क है और रेलवे कह रहे हैं कि हमारी सड़क है। तो इसी मामले को लेकर करीब एक बार और हटाया गया था, तो किसी तरह मामला शांत कराया गया लोकल जनप्रतिनिधियों को बुला के वहां पे, तो फिर किसी तरह अपना ठेला और लगाते थे। और रात में स्थिति हुई कि अचानक आरपीएफ के जवान वहां पहुंचते हैं और मारपीट शुरू करते हैं, उनको हटाना शुरू कर दिए। आप तस्वीरों में साफ तौर पर देख रहे हैं कि जिस तरह एक कैदी के साथ व्यवहार किया जाता है उस तरह करीब एक दर्जन से ज्यादा लोगों को ले जाया जा रहा। और उनके बाद पूछताछ करने के बाद वार्निंग दिया गया कि कल से आप लोगों को यहाँ पर दुकान नहीं लगानी है, ये जो जमीन है रेलवे की जमीन है। सवाल यह खड़ा होता है कि अगर रेलवे विभाग कहे कि रेलवे की जमीन है, जांच करवा लेना चाहिए, माफी करवाना चाहिए। इसी मामले को लेकर दुकानदार जो है आज स्थानीय विधायक से मिले, जो विधायक एसडीएम और डीडीसी से उन्होंने बात की। साफ तौर पर कहा गया कि जमीन की माफी कराई जाएगी। माफी कराने के बाद यदि रेलवे की जमीन आती है तो फिर आप लोगों को कहीं व्यवस्था कराया जाएगा। दूसरा मामला ये भी है साफिक कि देखिए, नगर निगम ने आपको दो जगह मार्केट बनाया है ये फुटपाथों के लिए, लेकिन वहां पे इसलिए लोग नहीं जाना चाहते हैं, तो ऐसा जगह बना दिया गया है ताकि वहां पर कोई गाड़ी भी नहीं, ग्राहक भी नहीं जाते हैं, जिसके वजह से वो वीरान पड़ा हुआ है। यही कारण है कि साफ तौर पर दुकानदारों का कहना है कि हम लोग को अगर व्यवस्था करना चाहिए तो हम लोग को ऐसा जगह व्यवस्था करेंगे ताकि वहां फोर व्हीलर गाड़ी और दुकानदार आराम से जा सके, क्योंकि हम लोग छोटे मोटे दुकानदार हैं, अगर छोटा मोटा सामान बेचना होता है, जब तक वहां ग्राहक नहीं जाएंगे तब तक हम लोग का रोजी रोटी नहीं चल पाएगा। तो अब यही मामला लेकर फंसा हुआ है। अब 2 दिन के लिए टाइम दिया गया है, 2 दिन तक वो लोग अपना फुटपाथ की दुकान वहां पर नहीं लगाएंगे। और डीसी ने साफ तौर पर कहा है कि माफी हो जाता है, माफी जिस तरह आता है, अगर रिपोर्ट अगर राज्य सरकार के पक्ष में आता है तो फिर हम व्यवस्था करेंगे, यदि रेलवे के पक्ष में आता है तो फिर रेलवे व्यवस्था करेगी। यानी यह कहा जाए कि एक तरह का प्रशासन भी जो है अपने आप को बचा रही है कि ताकि इनके मामले में हम न फंसे। यही कारण है कि लोकल जनप्रतिनिधि है, विधायक हो, अब इनका साथ दे रहे हैं। अब यह देखना होगा कि यदि दो दिन के बाद फैसला किसके पक्ष में आता है, राज्य सरकार के पक्ष में आता है या रेलवे के पक्ष में आता है।
यदि राज्य के पक्ष में आएगा तो विधायक साफ तौर पर चुप्पी साध लेंगे या कहेंगे कि अब तो सरकार तो हेमंत की है, हेमंत समझेंगे। यदि केंद्र सरकार के रेलवे के पक्ष में आता है तो फिर कहीं ना कहीं विधायक लोग का सहयोग करेंगे। तो इसी मामले पर लेकर अब लोग का वहां पर जो भी झुग्गी झोपड़ी हो और जो छोटे मोटे दुकान लगाए थे फिलहाल हटा लिया गया है। अब साफ तौर पर रेलवे का भी कहना है कि हमें पूरी तरह से विस्तार करना है और केंद्र सरकार ने इसके पहले नोटिस दिया था, लेकिन दुकानदारों का कहना है कि हमें किसी प्रकार का कोई नोटिस नहीं मिला था। अब हमें 2 जून की रोटी कैसे चाहिए, इसकी व्यवस्था केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार हो हमें करे। यदि नहीं करेगी तो फिर हम लोग भीख मांगे। तस्वीर में भी देख सकते हैं कि किस तरह कटोरा लेकर उन्होंने भीख मांग रहा है। तो यानी पूरी तरह से अपना प्रदर्शन किया है, शांतिपूर्ण प्रदर्शन किया है, किसी प्रकार का आंदोलन नहीं किया है। हाँ, इतना जरूर है कि यदि वहां पर लगाते हैं तो अतिक्रमण जरूर हो जाएगा, लेकिन इस
चलिए अशोक, तो उम्मीद की जानी चाहिए। हम एक बार फिर से दोहरा दें कि हम अतिक्रमण का समर्थन नहीं करते हैं, लेकिन अगर किसी लोगों ने अतिक्रमण कर रखा है, वहां पर पक्का निर्माण कर रहे हैं, तो बेशक उन्हें वहां से हटाना चाहिए। और अगर ठेले खुमचे पर लोग अपना व्यवसाय चला रहे हैं तो उनके लिए वैकल्पिक व्यवस्था कर देनी चाहिए। ये बेहद ज़रूरी है क्योंकि इसी से उनका घर परिवार चल रहा है।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। News11 Bharat, सच है तो दिखेगा।